अगर आपको इस न्यूजपेपर की पीडियाफ चाहिए तो आपको मिलेगी टेलिग्राम पर जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा या सिधा प्रिवर्तन आईस अकेडमी टेलिग्राम पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं देखें फ्रंट पेज़ जो दो तेन इंपोर्टेंट न्यूज है उनके बारे में ब्रीफ अनलिसिस करेंगे और एक इंपोर्टेंट टोपिक भी है उसके बारे में भी डिटेलि में डिसकसन करेंगे सबसे पहले नीट पीजी काउंसिनिंग को लेकर जो इशू था वो सोट आप हो चुका और 12 जनवरी से स्टार्ट होने वाली है ये इनफोर्मेशन देगी सेंटर गवर्रमेंट के द्वारा अभी तक हमने इस पूरे सिनेरियो को इस पूरे केस को पड़ा उपज़र्व किय फिर मैं ब्रीफ में रिपीट कर देता हूं कि पूरा इस्यू बेसिकली था क्या तो यहां पर अगर आप जाएंगे थोड़ा सा नीचे देखिए भारत सरकार ने एक तरीके से अगर आप देखिएंगे ओल इंडिया कोटा के अंडर 27 परसेंट जो अधर बैकवर्ड क्लासी है और 10 परसेंट जो एकनोमिकली विकर सेक्षिन को लेकर जो है कोटा सुरू किया था ओल इंडिया कोटा मतलब यह होता है कि जो मेडिकल एंटरेंस एग्जामिनेशन होते हैं यह मेडिकल कोलेजी जा स्टेट के अंडर उनके अंदर एक तो सेंट्रल में तो ओल इंडिया क कोटा आटमाटिक लिए लागू होता है उनके अंदर कुछ सीट जो स्रेंडर करनी होती है ओल इंडिया कोटा के अंदर उसके अंदर सेंट्रल गवर्मेंट ने बोला था कि भाई इसको भी हम लोग लागू करेंगे अब दोनों को लेकर इशी हो गया था कि OBC और इकनोमिकल विकर सक्षन में दोनों के लिए जो इंकम का जो क्राइटीरिया वो सेम है आट लाख रुपे ठीक है तो उसके बाद एक पूरा सिनेरियो के केस हुआ सुप्रीम कोट के अंदर और पेटिशन फाइल करीगी उसके बाद सोट आट होने के बाद जो है नीट पीजी क पहले भी ये एक्जाम होने वाला था बट फिर उसको रिश्चेडियोल किया अभी यानी 12 जनवर से सुरू होने वाला तो ये बेसिक से एक इंफोर्मेशन है एक्रोमिकल विकर सेक्षन 103 कॉंस्टिशनल अमेंटमेंट उसके बारे में भी हम लोग अल्रेडी पढ़ चुके यहाँ पर एक वर्ड मेंशन उसके बारे में आज में डिटेल से आप लोगों के साथ डिस्कसिन करूँगा प्राइमिस्टर फॉर नॉन स्टॉप रिशर्च टू मेनेज दा पैंडमिक देखिए देश भर में कोविड-19 की सिचुएशन को मेनेज करने के लिए प्राइमिस और एक जो वर्ड लगातार न्यूज में है जब से कोविड-19 आया कोविड-19 का नया वेरिंट ओमिक्रोन आया वह वर्ड है जिनॉम सिक्वेंसिंग तो जिनॉम सिक्वेंसिंग को हम आज डिटेल में पढ़ेंगे ताकि आपकी बेसिक अंडेस्टेंडिंग इसको लेकर ज देश के अंदर वेक्षिनेशन या मेडिकल इंफ्रस्ट्रक्शर को बूस्ट अब करने को लेकर और लगातार नॉन स्टॉप रिसर्च को लेकर जो हो वो प्राइबिट शाब ने एक तरीके से रिक्वेस्ट करी है अर्ग किया या एक तरीके से एक डारेक्शन दी गई है अब बात करते हैं जिनोम सिक्वेंशिंघ को लेकर या जो टोपिक आप देखेंगे आपने कई बार पड़ा होगा कई बार सुना होगा जिनोम सिक्वेंशिंग करेंगी ओमिकまेक्व को लेकर या अलग-लग म्यूटेशन के प्रिस्पेक्टिव में तो यह पूरा सिनेरी और sequence of gene है sequence of gene जो एक cell के अंदर रहते है cell, tissue और organ ठीक है ये एक part होता है जैसे हमारे स्रीर के अंग जो बनते है वो cell उसके बाद tissue बनेगा और उसके बाद हमारी body के part बनते है तो gene क्या होते है gene जो basically cell के अंदर जो है एक information करी करता है कि उसके particular activities क्या हो रही उसका एक record basically maintain करता है mostly DNA के अंदर क्या होता है nucleus होता है जो की बाद में chromosome के अंदर structure उनको किया जाता है कुछ के अंदर mitochondria भी होता है mitochondria को cell का powerhouse बोलते है इसके लाब कुछ के अंदर chloroplast होता है DNA के अंदर हर human cell के अंदर एक pair of chromosome होता है जिसके अंदर 3 billion base pair होते है अब ये 3 billion base pair नहीं पढ़ने इसके अंदर 4 molecule होते है adenine, thymine, guanine और cytosine ठीक है इनी pair को precise करना ही एक तरीके से genome sequencing आप बोल सकते हैं जैसे मैं आपको अभी बताऊंगा अगर आप देखेंगे कि इनका जो order of base pair और इनकी length को verify करना ही एक तरीके से sequencing है इनको ही gene sequencing आप बोलेंगे यहाँ पर आप देखेंगे genome sequencing की जब हम बात करते हैं sequencing a genome इसका मतलब यह है कि आप decifer कर रहे है कि exact order क्या है base pair का in an individual यानि यह जो 4 आपने base देखे थे इनको sequence करना ही genome sequencing है यहाँ पर आप देखेंगे उनको एक तरीके से decifer करने का मतलब है उनकी study करना उनके sequence को observe करना तो यहाँ पर इस particular gene को यहाँ पर decifer किया गया sequence किया गया यह यहाँ पर आप देखेंगे यह coding आपको नजर आएगी जैसे यहाँ पर mention है कि सबसे पहले एडिनिन है उसके बाद guanine का आपको नजर आएगा उसके बाद thाइमिन है फिर दो बार cytosine और cytosine नहीं नजर आता है यानि एक तरीके से decifer करना genome को या एक तरीके से DNA sequencing जिसको बोलते है genome sequencing बोलते है उसको एक sequence में coding करना ही एक तरीके से genome sequencing है ठीके अब कैसे करते हैं कैसे नहीं करते हैं उसके बारे हम थोड़ा सा बताया गया दो तरीके से होता है या तो full copy of the DNA हो सकती है या फिर उसको छोड़े छोड़े part हाला कि complete genome करना थोड़ा challenging होता उसके लिए बहुत ज़्यादा investment की भी requirement होती है तो क्या होता parts में sequencing किया जाता है और इसके लिए sample अगर हम बात करते हैं सालिवा, epithynil cells से bone marrow से, hair से इन से लिए जाते हैं और इसके अलावा फिर उनको small stretches के अंदर कैसे small pieces के अंदर sequence किया जाता है clone by clone sequencing कर जाती है ये एक important है हलागी whole genome भी हम लोग कर सकते है but whole genome के लिए ज़रूरत क्या है बहुत ज़्यादा आपके पास technology होने चाहिए research और उसके पास आपके पास funding होने चाहिए पैसा होना चाहिए क्योंकि इसके लिए जो है वो definitely बड़े लेवल पर आपको laboratory की requirement होती है इसके लाबा यहाँ पर आप देखेंगे अब advantage क्या है क्यों हमें करना है whole zone sequencing ये बतायागे कि high resolution जो है वो information provide करती है large और small variant को capture करती है cognitive variants को ये identify करता है अब हम हमारे लिए जो important है UPSC civil services के लिए कि benefit क्या है UPSC में अगर आप देखेंगे science and technology के जितने सवाल पूछे गई है उनमें बड़ा सवाल ही होता कि इस particular चीज़ के application क्या है benefit क्या है तो genome sequencing से क्या होगा आप disease को understand करने मदद मिलते है कि specific virus जो है उसको कैसे treatment क्या जा है इसलिए COVID-19 के omicron variant की study की जा रही है वो आप बोल सकते है genome sequencing है ठीक है इसके लावा mutation को identification करना ये जो variant है ये mutation ही है ठीक है virus का एक अलग तरीके से mutate कर रहा है तो उसको identify करना जैसे cancer की category में होता है इसके लावा medication के design को understand करना कि कोई दवाई है उसको understand करिए कि कितनी वो effective है ठीक इसके लावा applied science के अंदर forensic applied science के अंदर advancement में हो bio fuels, animal husband इनके अंदर भी काफी important role play करेगी इसके बाद evolution कैसे हुआ उसको accurately understand करने मदद करती है और genome research जो है DNA based जितनी भी product है ये definitely एक बड़ी multi billion dollar industry है इसलिए भी बहुत important है तो genome sequencing, genome sequencing की requirement क्यों है, कितना important है, क्या benefit है application है ये बहुत important है मैं detail में इसलिए नहीं बता रहा है क्योंकि UPSC में आपको biology नहीं पढ़नी है आपको basic understanding होने चीए biotechnology की, ठीक है तो उसके लिएकर सवाल आपसे पुछे जासकते है एक जो partial relief for air India इन देवास केस देवास का में एक जो case हुआ था या देवास multimedia का जो case है air India के context में उसमें air India को partial relief मिली है इसके वारे में page number 8 पर हम लोग detail से पढ़ें क्योंकि वहाँ पर अच्छे से इन्होंने explain किया है इसके बाद यहाँ पर एक photograph नजर आएगा इस photograph में जो है testing की जारी है किसकी indigenously built aircraft की ठीक है aircraft बहुत important होते है किसी भी country के नेवल के लिए और aircraft को built करने में अच्छी खासी cost लगती मैं अगर आप roughly idea बता हूँ तो एक लाग क्रोड के असपास हो सकती कि एक aircraft की cost हो ठीक है यह basic है इसके अलावा भी हो सकती है तो INS विकरांत को 2022 में commission किया जाएगा भारत की navy के अंदर यह सवाल कुछ examination ने पूछा भी गया था कि भारत का Indian naval ship में विकरांत को कब commission किया जाएगा 2022 में उससे पहले testing हो रही है ठीक है यह testing आपको नज़र आएगी पूरे scenario के अंदर इसके अलावा अगर हम बात करें front page से कोई question आप से पूछा जाए तो question आप लोगों के लिए एक simple सा है और जो UPSC ने पूछा भी था आपको mention करना कि project 75 यह किस से related है यानि इसके अंदर हमें क्या develop करना क्या manufacture करना है वो आपको नीचे comment करना और किस के से defense के perspective में इंडियन नेवी, इंडियन Air Force, इंडियन आर्मी इन में से किस से वो bloom करेगा ये भी आपको नीचे comment करना है project 75 इसके बाद बात करेंगे page number 8 पर मैंने front page पर बताया था कि देवास multimedia का case है जिसको लेकर हम लोग detail में पढ़ेंगे देवास multimedia का case है ये काफी पुराना है 2006 के आसपास एक deal हुई थी देवास multimedia और इसरो की जो commercial wing है एंट्रिक्स के बीच में ये दोनों मिलकर एक scam देखने को मिला उसके बाद 2011 में भारत सरकार ने इसको cancel कर दिया इस deal को अब भारत सरकार ने तो cancel कर दिया 2011 में लेकिन ये जो है ये चलेगे permanent court of arbitration में कि भाई आपने जो है deal cancel करी है न इसका आपको compensation pay करना है आपको जो नुकसान उसकी भरपाई करना है 2011 की deal थी और उसके बाद इन्होंने permanent court of arbitration के अंदर अप्लिकेशन लगाई वहाँ पर ये case जीत गे उसके बाद इन्होंने करेड़ा के अंदर क्योबेक की जो supreme court है वहाँ पर भी application लगाईगी और इस court ने सबसे पहले जो air India है या अगर आप बात करे airport authority of India की जो property बिलोंगिंग है उसको sales करने का order दे दिये थे बाद में आप पूरे scenario में क्या हुआ है कि आप थोड़ा सा relaxation दिया गया है आठ जन्वरी को कि भाई हम ये case तो air India है चाहता था कि ये case ही घतम हो जाए तो कनेड़ा की जो court इन्होंने बोला case खतम नहीं करेंगे 50% seizure amount को उसको reduce कर दिया जाएगा और इसके लाबा इस पूरे scenario को लेकर अगर आप देखेंगे तो बहुत सारी ऐसी event है चाहे वो काईरेन अनर्जी वाला हो ठीक है दिवास मिल्टी मेडिया वाला हो और इसके लाबा भी वोड़ा फोन वाला case था जो कि permanent court of arbitration के अंदर गए है सारे के सारी case और बहुत ही दो हजार पांच-छे का 2011 का एक issue है लेकिन 2014 के बाद आप देखेंगे सरकार change हुई 6-7 सालों में इस case को sort out करने के लिए क्या हुआ वो एक important चीज़ है वो भी हमारे लिए इतना important है allegation नहीं लगा रहे हैं किसी political party पर main चीज़ है ये जो पैसा अगर pay करना पड़ा है compensation में तो ये पैसा हम सब के tax का पैसा तो इसको कैसी utilization करना है ये हमारे सरकारों की responsibility होने चाहिए इसके लावा अगर आप देखेंगे current energy case में हमने retrospective वाला जो issue देखने को मिला retrospective का मतलब है कि एक पूरो गामी कर लागू कर देना पूरो गामी का सधानता मतलब ये जैसे आज 10 जनुवरी है ठीक आज हमने कोई कानून बनाया हमने tax लागू कर दिया कि हम तो एक जनुवरी से लेंगे tax ठीक तो ये 10 दिन advance में क्यों देगी company ये इसको बोलते है एक तरीके से पूरो पास किया गया Parliament के अंदर और ये सारे जो retrospectives है उसके अंदर changes करेगी ये बहुत पहले हो जाने चाहिए थे ताकि इतनी amount जो है उसको लेकर हमें एक international level पर भी हमरी एक तरीके से image पर नुकसान पहुंसता इस तरह के cases से इसके लाबा यहाँ पर आप देखेंगे एक important topic को discuss किय ये topic काफी controversial भी रहा यानि एक विवादित एक तरीके से पूरा का पूरा amendment रहा है यहाँ पर बात हो रही है citizenship amendment act को लेकर center government अभी तक इसमें क्या rules सुंगे उनके notify नहीं किया January 9 जो है वो third extended deadline थी इसके लेकर तो ministry of form affair ने citizenship amendment act 2019 को जो है वो कई ने कई नोटिफाई किया था अमेंडमेंट किया था और उसके लिए no January third deadline थी उसके बाद भी अभी तक rule जो है वो identify नहीं किये गए या rule जो है इसके अंदर नहीं बनाए गए कानून नहीं बनेंगे इसके अंदर तब तक ये act जो है वो ला लोग सबा के अंदर कि जो person जो है citizenship amendment act के अंदर तब तक लागू नहीं होगे जब तक इसके अंदर वही सेम चीज है कि अगर rules नहीं बनेंगे तो ये जो है वो citizenship पर लागू नहीं हो इससे पहले कि जो act है वही लागू रहेंगे अभी आपके मनमें सवाल होगा कि minister of state for home का क क्या मतलब है गरे मंतरी तो हमारे अमित्सा साब है तो यहाँ पर नित्यानंद राए कहां से आगे तुम आपको इसके बारे में थोड़ी सी पता दू information मैंने पहले ही बता है कि देखी cabinet में एक होता है minister of home affair अगर ये state word mention नहीं है तो इसका मतलब cabinet ministry की वहाँ पर बात हो रही इनी को बोलते है state ठीक है इसके लागा कई बार होते है minister of कोई भी department उसके bracket में लिखा होगा independent charges ठीक हो cabinet minister नहीं होगा बट उसको independent होगा किसी के ministry के अंडर नहीं होगा ये एक important सी understanding है ठीक है इससे पहले आपको बता दू 11 दिसंबर 2019 को ये bill pass हुआ था उसके बाद 24 hour के अंद कर दिया गया था और ये का गया था कि 10 जनवरी 2020 को लागू किया जाएगा ये लेकिन आभी तक की rule notify नहीं हुआ है तो ये लागू भी नहीं हुआ है ठीक है तो मैं दा हिंदू की थोड़ी सी news पढ़ता हूं तो यहाँ पर इनके wording को आप ध्यान से पढ़िए ये बात कर र religion to six undocumented non-muslim community यानी ये नागरिकता पर धान करता धर्म के अधार पर non-muslim community को थोड़ा सा इनोंने पोज नहीं लिया बहुत ही confusion अगर आप आदी news पढ़े तो आपको समझ में नहीं आएगा कि ये तो एक खराब से खराब लो जो सरकार ने पास कर दिया पाकिस्तान, अफगान और बंगलादेश से जित्तरी भी non-muslim community के लोग यहाँ पर है उनको लिए ये लागू होगा ठीक है उनको एक तरीके से citizenship के लिए apply होता है अब यहाँ पर जो debate शुरू हुई थी मैं उसके बारे भी बताऊँगा पासपोर्ट Act 1920 और Forer Act 1946 के अंदर अगर कोई criminal cases है कि आप illegal entry करें वो भी exempt कर दी जाएंगी लेकिन इसके अंदर illegally कोई भारत के अंदर रह रह रहे है वीजए expire होने के बाद या permit के बाद तो उसके against भी action लिया जाएगा यहाँ पर आपने देखा हो दिसंबर 2019 से लेकर मार्ज 2020 तक काफी जादा प्रोटेस्ट हुए असम उत्तरप्रद को benefit करेगा और जो Muslim community है उसको exclude कर देगा citizenship से उनकी नागरिकता को छीन लेगा ठीक है और जब देश के अंदर national register of citizenship लागू होगी तो जो citizenship का जो concept है यह Muslim community को exclude करेगा और non-muslim community को इसका benefit होगा बट क्या actual में ऐसा है इसका मतलब है इसका answer है ऐसा नहीं है पहली बात यह जो act ह अब ध्यान से पढ़िए citizenship amendment act की बात की जा रही है तो citizenship amendment act में यह particular mention किया गया कि वह अगर पाकिस्तान, अफगानिस्तान और बंगलादेश इनके non-muslim community को लोग भारत में आट उनकी citizenship को लेकर यह बातचित करता है इसके लावा एक जो concern है कि NRC लागू हो जाएगी तो इसमे Muslim community को exclude कर दिया जाएगा क्या ऐसा possible है कि देश के अंदर अगर आप देखेंगे 20 क्रोड से भी जादा यह मैं exact data नहीं है 20 क्रोड से भी जादा Muslim community है उसको आप exclude कर देंगे किसके basis पर एक कानून के basis पर ऐसा possible नहीं है because NRC के बारे में पहले बात तो नेशनल लेवल पर यह लागू होगी नहीं होगी इसके बारे में कोई decision नहीं लिया गया और अगर होगी भी तो proper एक तरीके से identification की अगर हम बात करते तो उसमें ऐसा नहीं कि Muslim को exclude करेंगे उसमें कोई भी हो सकता जो citizenship के लिए eligible नहीं है खैर आप यह जो topic है थोड़ा सा controversial होते हैं सभाविक सी बात है कुछ लोग मेरे बातों से सहमत होंगे कुछ लोग मेरी बातों से सहमत होंगे तो आपको बिलकुल free hand है आप इस पूरे scenario को लेकर सहमती और SMT का आप बिलकुल हक रखते हैं इसके बाद यहाँ पर बात करेंग जो Asian Infrastructure Bank Investment Bank है उसको as a voice president ये जोइन करने वाले हैं former Reserve Bank of India की governor रहे हैं और demonetization में इनको आप अच्छी तरीके से जानते भी होंगे इसके लावा यहाँ मेरे बताया गया कि voice president होगे वहाँ पर 5 voice president है इससे पहले भारत की तरफ से गुजरात के chief secretary DJ Panjian थे वो अब जो वो उनका स्थान ये लेंगे इसके लावा 2018 में suddenly इन्होंने resignation दे दिया कि था कि personal reason है मैं RBI governor नहीं रहना चाहता लेकिन 2015 में बात करते है Asian Infrastructure Investment Bank की 2015 में ये loan चुआ था और इसका main मकसद क्या है loan प्रवाइड करता है infrastructure के perspective में China इसका biggest shareholder है उसके बाद इंडिया second number पर है US और जपान इस इसके अंदर है भारत के अगर हम बात करें तो भारत के 28 project में 6.7 billion dollar की funding दे चुके तो बहुत ही important ये एक तरीके से हमारे लिए bank है हमारे अगर देखें इससे पहले Mr. Pantheon जो की voice president है उन्होंने बोला कि बहुत ही strong pipeline की लिए एक तरीके से funding के लिए बहुत ही important ये bank है इसके ल यहाँ पर आप देखेंगे चेन नहीं material system को लेकर हो तो ये important है देखें एक सवाल I think Asian infrastructure investment bank या Asian development bank को लेकर पूछा गया था UPSC में 2019-20 के आसपास membership को लेकर ही तो इसमें total 104 member है इसका मतलब ये कि Asia से बाहर भी funding करता है मैं अगर आपको दिखाँगा ये ध्यान से पढ़िए ये आप इनको पोज करिए अराम से और इसको पढ़िए किसका infrastructure अगर ये कर रहा है तो इसमें आप देखिए कि यहाँ पर sustainable perspective से हो या highways को construction करना हो ठीक है इसके अलाबा बेसिकली जो climate change को tackle करना उस तरह कि infrastructure को ये mention करता है इसके बाद यहाँ पर आप देखिए इस bank की building से ही आप idea लगा लिजी है कितना बड़ा ये infrastructure को indicate करता ये चाइना के अंदर building है और ये मैं बोल सकता हूं कि जबरदास्त इस पर investment हुआ है और इस word इस bank का जो नाम है infrastructure investment इस पर भी काफी ज़्यादा investment आपको नजर आएगा उन्हीं सब चीजों को बारे में बताया गया कि green infrastructure को जो हम लोग promote करेंगे sustainable economic development होगा difficult times पर objectives oriented जो हमारी approach होगी इसके लावा membership की बात करते तो 104 country जैसा कि हमने बताया था तो ये 57 founding member थे इसके ये भी इसके अंदर जानकारी दीगी तो भारत जो है second largest stakeholder इसके अगर जापान इसके अंदर होता तो हो सकता जापान इसके अंदर second shareholder ह देखें page number 9 पर एक news पढ़ने से पहले question अगर हम बात करें banking sector से ही और international banking की तो हमने अभी पढ़ा Asian infrastructure investment bank ठीक है अब ये आप लोगों के लिए सवाल है एक bank है काफी जादा news में रहता है new development bank या bricks bank ठीक है इस bank को बनाने की जो declaration हुई थी वो कौन से एक तरीके से conference के अंदर पूचा था ये आपको नीचे comment करना कि कौन से एक तरीके से conference के अंदर जो किस country के अंदर हुआ था और ये decision लिया कि भाई bricks bank बनाना है new development bank बनाना है ये आप नीचे comment करेंगे और उसके साथ attach करेंगे कि new development bank का headquarter का है अभी हमने पढ़ा Asian infrastructure investment bank का headquarter विजिंग के अंदर है new development bank का कहां पर ये आप नीचे comment करेंगे यहां पर बात हो रही है नीचे अगर आप देखेंगे एक फोड़ो एक न्यूज चोटी सी जस्ट एक सिंपल सी information वह आपको आपके साथ share करनी है यहां पर mention किया गया है no p.m. photo in vaccine certificate in pole bound state मैंने बताया कि जैसे election announcement हो जाती है model code of conduct लागू हो जाते है model code of conduct का मतलब है आदरस अचाहस रही था या एक ऐसे rules and regulation की political party जो सरकार के अंदर है उनके उपर candidates के उपर ठीक है इसके लावा जो voters है उनके उपर भी यह rules and regulation लागू होते है एक तरीके से उनको क्या चीज़े करनी है क्या चीज़े नहीं करनी है तो reason is that यहां पर यह बता है कि कोई भी इस तरह की चीज़े सरकारी चीज़े जो politically advertise करती है वो allowed नहीं होगी ऐसा नहीं कि यह इसी बार हुआ इसे पहले असाम वेस्ट बिंगोल तमिल नाडू पुडू चेरी और के अंदर जो election हुए थे उसके अंदर भी यह चीज़े mention थी कि भी आप प्राइमिस्ट साइब की photograph जो vaccination के अंदर vaccination certificate में इस्तेमाल नहीं कर सकते क्योंकि देश के अंदर model code of connect लागू कर दिया गया है खासकर इन past state में यह बिलकुल भी लागू रही हो सकती इसके बाद page number 10 पे ग्रम देखते हैं जली कट्टू का एक issue काफी ज्यादा highlighted रह देश के अंदर आप देखेंगे मकर सकरांती जो होती है 14 January को आसपास देश में अलग-अलग हिस्सों में अलग-अलग तरह के फेस्टिवल सेलिबरेट की जाते हैं इसी तरीके के फेस्टिवल पोंगल जो की तमिल नाडू के अंदर सेलिबरेट किया जाता है इस से पहले लगवाश चार दिन का एक प्रोग्राम बोल सकते हैं एक फेस्टिवल की तरह जो सेलिबरेट करते हैं तमिल नाडू में उसको बोलते है जली कटू ठीक है इसको बैन कर दिया वेलोर डिस्टिक में तमिल नाडू में और यहाँ पर यह बोला गए COVID-19 केसी जो है वो इंक्र बैन कर दिया ता जली कटू का मतलब क्या है एक बैल होता है ठीक हो इसको छोड़ दिया जाता है ऎसे क्राउड के अंदर उसको गुला जा ता और उसमें जो हुर्ण होते हैं इसके थूँर उसको कन्ट्रोल करना एक एफट्स एक तरीके से परमपरा का हिस्ता उन कर आए 2014 में सुप्रिम कोट ने बेंद कर दिया सुप्रिम कोट ने कहा पिटिसन फाइल करी गई थी कि यहाँ पर animal cruelty हो रही है ठीक है आप animal को नुकसान पहुंचा रहे है अब इसमें दो पार्ट है पहला वो लोग जो विरोध करते है वो यह बोलते है कि animal cruelty होती है इनकी condition इसमें कई बार physical violence हो जाती है कि आप देखे बैल को भी चोट लगती है और जो इनसान इसके अंदर participate करते हैं उनकी भी कई बार death हो जाती है इसके लावा इनको बगाने के लिए एक तरीके से कहीने कहीं इनके against जैसे कुछ इनको बार-बार पीटना हो ये इस तरह की chili powder का इस्तमाल करना हो ये पक्स है जो लोग ये चाते हैं इसको बैन कर दिया है 2014 में बैन हुआ था ठीक है उसके बाद एक पक्स आता जो इनके sport में है वो है तमिलनाडू के लोग ठीक तमिलनाडू के लोग ये बोलते हैं ये तो हमारी ancient परंपरा का हिस्सा है इसको बैन नहीं कर सकते हैं दूसरा ये farmers के लिए important है थर्ड जो है youth एक तो सही quality के bell को identify करने के लिए और youth का participation जो उनकी energy level को उनकी capacity को उफज़र करने के लिए इसको लेकर इसको बैन नहीं होना चाहिए अब बात करते हैं देखिए 2014 में बैन हुआ 2017 में तमिलनाडू गवर्मेंट ने एक review प्रेडिशन फाइल करी सुप्रीम कोड ने फिर्वी मना कर दिया अब ये पूरा issue हो गया बहुत ज़्यादा उसके बाद क्या किया गया तमिलनाडू सरकार ने Animal Cruralty Act जो है 1960 उसके अंदर अमेंडमेंट क्या Central Government का एक्ट है और क्योंकि अगर आप Central Government के एक्ट को amendment कर रहे हैं तो उसके लिए आपको Governor नहीं President के जाई तो Governor साब ने President को भीजा बेजिडेंट सामने इसको अप्रोल कर दिया और फाइनली अब जो इस पर बैन नहीं है इस पर दर लो ठीक है यह एक information इसके बारे में काफी important है यह topic और बहुती debate में रहता है कि होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए वो सारी चीजों के बीच में यहाँ पर कुछ restriction लगाएगे COVID-19 की वज़े से यहाँ पर फिर से उसी के बारे में बताया गया आयनस विक्रांट के बारे में ठीक है तो basic information है कोई particular नहीं है इसी तरीके से यहाँ पर एक right hand side information है राफेल M compatibility with aircraft carrier to be tested भारत के अंदर राफेल की गरम बात करते हैं तो हमने agreement किया था कि Indian Air Force के साथ Indian Air Force के लिए 36 राफेल जैट जो हम लोग खरीद रहे हैं किस से फ्रांस है ठीक है लेकिर Indian Navy के अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर भी इस तरह के aircraft की टेस्टिंग होगी जिसमें राफेल M demonstration जो है यह आप आप देखेंगे फरवरी एक को आप गोवा की जो test facility वहाँ पर इसको testing होती ही नज़र आएगी इसके लाबा Indian Navy की अगर आप देखेंगे shore based test facility की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पर dissolved aviation द्वारा जो बनाया गया french aircraft उसको testing करी जाएगी इसी तरीके का यह aircraft है F slash A 18 करके यह super hornet माना जाता है S B TF category के अंदर यानि shore based test facility की अंदर इसको भी demonstrate करने या उसकी compatibility कितना compatible है कितना function कर पाता है उन सब चीजों को observe करने के लिए काफी जादा important है ठीक है इसके अलाबा यहाँ पर आप देखेंगे दोनों में difference बताया गया है F 1 A 18 और जो राफिल M है इनमें difference किया है एक single seater है दूसरा जो है F A 18 जो ही है double seater है twin seater जिसको बोलते है ठीक है इसके लाबा 36 aircraft के बारे में जो deal हुई नहीं सब चीजों के बारे में बताया गया तो 2017 में Indian Navy ने request करी थी request for information में कि हमें at least 57 twin engine career fighter की requirement है और इसमें अभी 26 है ठीक है इसमें few twin seater trainer variant है तो इसको बढ़ाने के बारे में हमें लगातार काम करना पड़ेगा और इसको लेकार DRDO, Air Nautic Development Agency इन सब के एक important responsibility भी होगी और इनका एक important role भी इस पूरे scenario में देखने को मिलेगा अगर हम बात करते हैं Indian Navy के अदर Indian Navy और अगर आप Chinese Navy को compare करेंगे तो एक difference नजर आता है Indian Navy में जो एक shortage हो है submarine की ठीक है submarine की कमिया है उसकी को लेकर अगर आप देखेंगे मैंने जो first page पर question पूछा था project 75 वो submarine को ही development करना अच्छे submarine development होगी उसी को लेकर वो question आप लोगों से था इसके बाद बात करते हैं page number 11 पर page number 11 के अगर हम बात करते हैं तो world affair में एक ही important information है जो की understanding के perspective से है और भारत के बारे में भी क्योंकि चाइना के foreign minister जो है वो सिलंका के अंदर के सिलंका के अंदर जो इनकी visit है उसके wishes माइने है ठीक है सिलंका के अंदर अगर Chinese investment बढ़ता है च बार देखा है कि जो political leader होते हैं जो leadership की quality के अगर हम बात करते हैं यहाँ पर Chinese foreign minister ने mask लगाया हुआ लेकिन सिलंका की जो प्राइम इस्टर है इनको ऐसा लग था कि जबरदस्ति पकड़ा हुआ है और इन्होंने mask नहीं लगाया हुआ मैं यहाँ पर यह बोल रहा हूं कि example बनिए तो इसमें गांदी जी की जो quotes है कि आप जो बदलाओ दुनिया में देखना चाहते हैं खुद अपने अंदर पहले लेकर आईए तो वो testing है यहाँ पर आप उसको application कर सकते हैं अब बात करते हैं गोटबाया राजपाक से मेट्स चाइनिज प्रिजडेंट फोरें मि सिनिश्टर हो mostly इनकी family member है ऐसा लगेगा कि democratic setup के अंदर भी जो nepotism या प्रिवारवाद की जो सही definition वो आपको सिलंका के अंदर नदर आएगी तो सिलंका ने बहुँ जादा लोल ले रखा है और अब यह चाहते हैं कि चाइना इनके assistant को restructure कर दे यानि तरीके से जो पैसा इ economic crisis को face कर रहा है सिलंका ने चाइना से 5 billion dollar का loan ले रखा अब 5 billion dollar का मतलब होता 10% के आसपास ठीक है इनका जो total foreign debt है उसमें 10% के आसपास है इसके अलावा यहाँ पर economic meltdown हुआ है काफी जादा issues हुआ है और जो foreign reason हुआ है तेजी से कम यहाँ पर हुआ है उसका एक बड़ा reason य ज्यादा नुकसान पहुचा है क्योंकि वह बहुत ही crucial है मैंने दो-ती दिन पहले ही बताता है कि triple T economy है सिलंका textile टी और tourism ठीक है तो तीनों में ही नुकसान देखने को मिल रहा है सिलंका के अंदर फोरेक्स रिजो जो अभी केवल 1.6 billion dollar है नॉम्बर की बात है 1.6 billion dollar यह फोर इंका में तो आपको पता चलेगा कि फोरेक्स रिजो बहुत important होता है अगर यहां पर कमी आती है तो 91 औ 92 के आसपास हमने economic crisis देखने को मिला उसका बड़ा reason था कि हमें क्या हुआ हमारे पास फोरेक्स जो नय के बराबर हो गये थे या काफी कम हो गये थे यह important import cover करने के इंपोर्ट कर रहे थे चाइना से वो भी cancellation हो गया था दोनों के बीच में थोड़ा सा dispute भी हुआ था इसके बाद यहां पर अगर हम बात करें करें करने को लेकर भारत से भी रिक्वेस्ट करी है 2020 में रिक्वेस्ट करी थी लेकिन अब यह तक उसको जो हो अप्रूवल नहीं भारत यह बोल रहा कि डिफिकल्टाइज में हम लोग सिलंका की मदद करेंगे लेकिन दिक्कत ही होती मैंने पहली बता है अगर माल लेते हैं कि हमने जो लोन है वो डोलर के अंदर पे करा है और सिलंका वो पे करना चाहता है सिलंगन करेंसी में जिसकी वेल्यू अगर आप देखेंगे लगवद 2.7 है यानि एक इंडियन रुपिया सिलंका का 2.7 सिलंकन रुपेज के एक्यूलेंट है यह तो पाकिस्तान की करन्सी वे से पीछे चले गई है तो उस कॉंटेक्स्ट में ये एक इसू होता है कि क्या वो करन्सी स्वेब करेंगे या सिलंकन करन्सी के इंदर लोन को फेट करेंगे यह एक त्रीके से इस्यूले के अंदर है ठीक है बाद में बताया गया कि दोनों मिलकर काम करेंगे वह शारी चीज़े ठीक है यह एक इंप्रुम्हूर्टठ चीज़ें आपको नदर आयगी शिलंका का अगर आप इंप्रुम्हूर्ट लेते हैं यहां पर साइप्रस क्यों न्यूज में वहां के फॉरम इस्ट नहीं चाहते हैं कि एलक्षिन वहां पर लड़ा जाए तो साइप्रस की यह जोग्राफिकल लोकेशन मेडिटरियन सी के इस्टरन पार्ट की तरफ आपको एक आइलेंड कंट्री मिलेगी जिसका नाम है साइप्रस और यह काफी जादा न्यूज में रही थी क्योंकि टर्किय लगातार यहां पर प्रिशर करने कोशिश करता है इसके इस्ट वाले पार्ट में हाइड्रो कार्बन क लेकर यह न्यूज में रही थी इसके लावा फ्रेंच जो इसको स्पोर्ट करता है इस पूरे सिनेरियो में इनकी प्रिजेंस होने चाहिए इनके अलावा एक सवाल आप लोगों के लिए यहां पर हम साइप्रस तो पड़ी रहे हैं आप लोगों के लिए जैसे अगर आपक कुछ C दिये गए हैं छोटे-छोटे इनको आपको सर्च करना है ठीक है जैसे टैर्नियन सी है ठीक इनको आप सर्च करके नीचे कमेंट करेंगे इसके लावा एक और यहां पर जानकारी जो आपके लिए है वो है जिपराल्टर स्टेट से यह जो है वो करेक्ट होंगे क्या यूरोप और अफ्रिकन कॉंटिनेंट यह ध्यान रखिए कुछ छोटी-छोटी जानकारी है आपको आपके लिए अब हम बात करते हैं क्योंकि आज एकनोमिक का सक्षिन या बिजनस पेज नहीं आता तो उसके बारे में एक रिवीव आता है वो इंपोर्टन नहीं है स्पोर्ट्स को लेकर काफी ज़्यादा डिबेट हुई UPSC में क्या स्पोर्ट्स पूछे जाएंगे नहीं पूछे जाएंगे मैंने पहले ही बताया था 2021 में जो सवाल हुए थे स्पोर्ट्स को लेकर दो क्योशन पहला टोक्यो ओलंपिक को लेकर ओलंपिक एक रेर इवें UPSC में पूछे जाने की possibility है बट हम उसको deny नहीं कर सकते हैं ठीक है और यह surprising नहीं है अगर आपने question को observe किया हो तो UPSC ने mains में भी जब DRS system लग हुआ था decision revolution तब भी सवाल पुछा था paper 3 के अंदर technology में ठीक है तो आप उससे चोकिये मत वो सवाल पूछे जा सकते हैं इसके लाबा जैसे आप sports में देखेंगे major event का जो conclusion होता है वो important होता है जैसे यहाँ पर आप देखेंगे कि भरत सुबर्मन्यम जो भारत के 73rd Grandmaster बन गए अब इस तरह question UPSC में पूछे जाने की possibility कम है civil services में खास का UPSC के दूसरे examination में हो सकता पूछ ले state civil services में हो सकता पूछ ले तो उसका आप ध्यान रखेंगे तो आज के इस video का यहीं पर हम लोग end करेंगे आज के इस video में इतना ही जो सवाल पूछे गए उनके answer जरूर करिए Thank you all, जैहिन